आईपीएल में दिल्ली कैपिटल्स के सामने गुजरात टाइटंस की चुनौती थी। इस मैच में हार्दिक पांड्या की टीम ने दिल्ली कैपिटल्स को छह विकेट से हरा दिया। यह गुजरात टाइटंस की लगातार दूसरी जीत है, जबकि डेविड वार्नर की कप्तानी वाली दिल्ली कैपिटल्स की टीम को लगातार दूसरे मैच में शिकस्त झेलनी पड़ी है। गुजरात टाइटंस की टीम लगातार दूसरी जीत के बाद POINTS TABLE में टॉप पर पहुँच गई है, जबकि राजस्थान रॉयल्स POINTS TABLE में दूसरे नंबर पर खिसक गई है। अब रॉयल चैलेंजर्स बेंगलोर की टीम POINTS TABLE में तीसरे नंबर पर है। इसके अलावा LUCKNOW सुपर जायंट्स, पंजाब किंग्स और चेन्नई सुपर किंग्स क्रमशः चौथे, पाँचवें और छठे नंबर पर है। गुजरात टाइटंस के अलावा Rajasthan Royals, LUCKNOW super giants, Punjab Kings और चेन्नई सुपर किंग्स के बराबर दो दो पॉइंट्स हैं, लेकिन बेहतर नेट रन रेट के कारण राजस्थान रॉयल्स की टीम दूसरे नंबर पर है। रोहित शर्मा की अगुवाई वाली Mumbai Indians, Kolkata Knight Riders, Delhi Capitals और सनराइजर्स हैदराबाद को IPL 2023 में पहली जीत का इंतजार है। Orange cap Chennai Super Kings Ruturaj Gaikwad अभी भी दो मैचों में एक सौ उनचास रन बनाकर सबसे ज्यादा रन बनाने वालों की सूची में सबसे आगे है। डीसी कप्तान डेविड वार्नर, जिन्होंने मंगलवार को सैंतीस रन बनाए, दो मैचों में तिरानवे के स्कोर के साथ तीसरे स्थान पर पहुँच गए। डीसी के खिलाफ बासठ रन बनाकर नाबाद रहने वाले जीटी के साई सुदर्शन अब चौरासी के स्कोर के साथ सूची में पाँचवें स्थान पर हैं। Purple cap LUCKNOW super giants के मार्क वुड दो मैचों में आठ विकेट के साथ सर्वाधिक विकेट लेने वालों की सूची में सबसे आगे हैं। जीटी के मोहम्मद शमी और राशिद खान पाँच पाँच विकेट लेकर उनके करीब हैं। दोनों ने मंगलवार को तीन तीन विकेट लिए। लेटेस्ट न्यूज अपडेट पाने के लिए मेरा चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को भी प्रेस कीजिए।